घर में भी आप वर्मी कंपोस्ट तैयार करते हैं, क्या प्रक्रिया है, कैसे बनाते हैं इसको?
गार्डनिंग के दरमियान हमें सूखे पत्ते या जब हम इसकी टिलरिंग ये करते हैं, कटिंग करते हैं, तो हमारा जो वेस्टेज होता है या सब्जी फल का जो छिलका हमारे पास होता है, सबको हम एक ग्रो बैग में दे के और उसको <clears throat> ढकते जाते हैं। इससे क्या होता है कि तीन महीना के अंदर हमारा ये पूरा का पूरा जो है खाद में परिवर्तित हो जाता है। और इन खादों का यूज़ मैं अपने सारे गमलों में करता हूँ, जिससे हमारा फल और फूल का, फूलों में चमकीलापन आता है और फल हमारा ज़्यादा होता है और पेड़ ज़्यादा दिन तक मेरा टिकाऊ रहता है। इसके लिए हम बाहर से कोई तरह का खा ये खाद नहीं लेके आते हैं और ना ही हम कोई दवाई यूज़ करते हैं।
वर्मी कंपोस्ट कैसे बनाते हैं, क्या इसमें डाले हैं आप?
इसमें मेरा जो पेड़ का कटिंग पत्ते हैं, फल है, फल का छिलका है और इन्हीं सब चीज़ों से मेरा ये वर्मी कंपोस्ट तैयार हो जाता है खाद। इसको <clears throat> प्रोसेसिंग करने के लिए हमने वो चारा से केचुआ ला के डाला है। तो केचुआ को फिर बाहर में जब ये काम इसका प्रोसेस हो जाता है तो केचुआ को फिर हम दूसरे ये में डाल देते हैं। इसमें मेरा भरा हुआ है केचुआ, जैसे देखेंगे आप ये पूरा केचुआ है, इसको खाते रहता है। देखिए ये कितना खा के कितना मजबूत मजबूत हो गया। देखिए वहाँ से जब खरीद के लाते हैं, लाए थे उस टाइम सब पतला पतला था, देखिए कितना मोटा मोटा सब हो गया। इधर अंदर देखिए, और सबको फिर हम इसको निकाल लेंगे। इस सीजन में जो भी मेरे पास वेस्टेज है, जो <clears throat> बायोडिग्रेडेबल है, उसको हम इसमें डाल देते हैं। अब ये रेडी हो गया है एकदम बिल्कुल। अच्छा किया, कोड़ भी लिए हम लोग। देखिए ये एकदम खाद बन के रेडी है। ये आम के सीजन के पहले से ही चल रहा है। देखिए पूरा रेडी हो चुका है ये। हैं, पेड़ों में डाल सकते हैं।